तो हेलो दोस्तों, आज की Defence Update वीडियो में भारत के पास अभी फिलहाल राफेल है, उसके अलावा अगले साल भारत को S400 भी मिलने वाले हैं। तो इन दोनों में से सबसे ज़्यादा भारत के लिए कौन सा फाइटर जेट या डिफेंस सिस्टम इंपॉर्टेंट है, उसी के बारे में बात करने वाले हैं। नए हो तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत लिखना ना भूलें। आज की Defence Update शुरू करते हैं। रफाले इतना ज़्यादा एडवांस फाइटर जेट है कि वो हिमालय पार करके चाइना के किसी भी ठिकाने पे एयर स्ट्राइक या बम गिरा सकता है। उसके अलावा हमारे एक्सपर्ट ये भी मानते हैं कि चीनी जे ट्वेंटी का सामना अगर हमारे रफाल से होता है तो हमारा रफाल चीनी जे ट्वेंटी को एक पल में ही हरा देगा। तो रफाले में कुछ घातक मिसाइलें आती हैं, मीटियोर, माइका, स्कैल्प और हैमर जैसी। तो जो मीटियोर मिसाइल है वो दुनिया की सबसे advance air to air missile है। उसके अलावा जो माइका मिसाइल है वो एयर टू एयर कॉम्बैट में क्लोज रेंज में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। उसके अलावा जो हैमर मिसाइल है वो एयर टू ग्राउंड रोल में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बंकर में छुपे दुश्मनों को भी आसानी से तबाह कर सकती है। तो ये थे रफाल। तो बात कर लेते हैं S four hundred air defence system की। तो भारत को अगले साल से S four hundred air defence system मिलना चालू हो जाएंगे। तो जो S four hundred air defence system है वो दुनिया का सबसे एडवांस और खतरनाक एयर डिफेंस सिस्टम है। तो जो S four hundred air defence system है वो फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट यानी कि एफ ट्वेंटी टू और एफ थर्टी फाइव जैसे घातक स्टेल्थी फाइटर जेट को भी डिटेक्ट करके ईजिली डिस्ट्रॉय कर सकता है। उसके अलावा S four hundred ballistic missile हो, हाइपरसोनिक जैसी घातक मिसाइलों को भी हवा में रोक सकता है। तो S400 इतना ज़्यादा एडवांस है। तो अब बात कर लेते हैं कि इन दोनों में से भारत के लिए गेम चेंजर साबित कौन होगा। तो S four hundred same to same China के पास भी S400 है। तो रफाल भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा गेम चेंजर साबित होने वाला है क्योंकि S400 China के पास भी है। तो अगर आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel. Thank you for watching.